हेलो बच्चों, शांति कुंज ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे सामान्य ज्ञान और सामान्य ज्ञान में हम पढ़ेंगे पार्ट बीस, विभिन्न प्रकार के रोग। तो चलिए बच्चों, आज की पढ़ाई हम लोग शुरू करते हैं। पार्ट बीस, विभिन्न प्रकार के रोग, पेज नंबर है फोर्टी नाइन यानी कि उनचास। आपने सबने निकाल लिया बच्चों, अपनी किताब निकाल ली है। चलिए देखिए इसमें क्या है, शरीर में रोग कई प्रकार से लग जाते हैं। भिन्न भिन्न प्रकार के रोग शरीर के कई अंगों को प्रभावित करते हैं। नीचे कुछ रोगों के चित्र दिए गए हैं। शरीर के उन अंगों के नाम लिखिए जिनसे ये रोग प्रभावित होते हैं। यानी कि हमारे शरीर में कभी-कभी ऐसी बीमारियां लग जाती हैं जिनकी वजह से हमारे शरीर के कुछ अंग हैं जो प्रभावित होते हैं, इन पे फर्क पड़ता है, उसमें किसी तरह की परेशानी आ जाती है। तो आपको यही बताना है कि किस रोग की वजह, ये कौन सा रोग जिसकी वजह से ये वो हुआ है। तो सबसे पहले देखिए बच्चों, ये पिक्चर आप ध्यान से देख रहे हैं। यह बीमारी में क्या है, दांतों को परेशान, दांत खराब हो गए हैं, दांत गल गए हैं, दांत एक तरीके से इनकी हड्डियां खराब हो गई हैं। तो ये बच्चों ये होती है स्कर्वी, स्कर्वी जो कि विटामिन सी की कमी से होती है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, स्कर्वी लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ये आप बीमारी देख रहे हैं, ये गले पर असर डालती है। गले में देखिए इतना बड़ा सा मांस का बड़ा सा आगे का तरफ हो जाता है, इसे कहते हैं घेंगा, और घेंगा होता है आयोडीन की कमी से। तो यहाँ पे आप लिख देंगे घेंगा। उसके बाद देखिए इस बीमारी की वजह से आँख पे असर पड़ता है। आँख के बीचों बीच पुतली के ऊपर वाइट वाइट कलर का असर पड़ता सा जाता है। ये बीमारी होती है बच्चों मोतियाबिंद, तो यहाँ पे लिख देंगे मोतियाबिंद, ठीक है। उसके बाद देखिए ये देख रहे हैं आप, ये पीठ का हिस्सा है। पीठ के साथ नॉर्मली ऐसा होता है, लेकिन इस समय इसके कैसे इतना ऊपर का तरफ उठाया है, तो इसको हम कहते हैं कुबड़। क्या बोलते हैं, कुबड़ की तरह निकल आया, ये हम्प भी बोलते होता है। या जानवरों में आपने देखा है, गाय या भैंस वगैरह में देखा है, उनकी पीठ की तरफ उठा हुआ होता है। तो ये कौन सी परेशानी है, ये है कुबड़ नाम का रोग है ये। उसके बाद ये आप बच्चे देख रहे हैं, ये हाथ में कैसे लेके चल रहे हैं, ये स्टिक लेके चल रहे हैं, मतलब उनके पाँव सही नहीं है। तो ये किसकी वजह से होता है, ये पोलियो हो जाने की वजह से हो जाता है। तो बच्चों यहाँ हम लिख देंगे पोलियो।
उसके बाद ये देखिए, इस तरह से कि पूरे चेहरे पे, पूरे शरीर में लाल लाल के दाने निकल आते हैं। यह होता है चेचक की बीमारी में। जब चेचक हो जाता है तो पूरे शरीर में लाल लाल से चिकत्ते, लाल लाल से दाने पड़ जाते हैं। तो यहाँ आप लिख देंगे चेचक। उसके बाद देखिए, ये अपनी इसमें जीभ दिखा रहे हैं। जीभ पे क्या हो गए हैं? छाले हो गए हैं। छाले कब होते हैं? जब पेट सही नहीं होता है या फिर कब्ज़ की भी परेशानी होती है, तब उसके नतीजा यह हो जाता है कि मुँह में छाले या फिर मुँह में जगह जगह पे दाने से और कोई चीज़ खाने में बहुत दिक्कत होने लगती है। यहाँ लिख दिया छाले। ओके, उसके बाद देखिए यह बीमारी, ये देखिए पाँव में तकलीफ होती है, पैर के यहाँ पर दर्द होने लगता है। इस प्रकार से एड़ी में, जोड़ों पे, कई जगह पर ही दर्द होने लगता है। तो बच्चों इसे कहते हैं गठिया। ये ज़्यादातर ज़्यादा उम्र के लोगों को परेशानी होती है। तो यहाँ पे लिख दिया गठिया। उसके बाद सबसे आखिर में देखिए, यह पाँव पे असर होता है, इसमें हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, हड्डियाँ कोमल हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा टेढ़ी हो जाती हैं। तो इस बीमारी को कहते हैं रिकेट्स। क्या बोलते हैं इसको? रिकेट्स। रिकेट्स में इसी प्रकार से पैर टेढ़े हो जाते हैं। तो बच्चों ये देखा आपने किस प्रकार से कौन कौन सी बीमारी हमारे शरीर के अंगों को प्रभावित करती हैं और ये सब बीमारियाँ कब होती हैं? यह बीमारियाँ तब होती हैं जब आप संतुलित आहार नहीं लेते हैं या फिर कुपोषण से पोषित होते हैं, तभी यह सब होता है। तो इस प्रकार से हम लोग को इसे ध्यान देना चाहिए कि हम जो भी भोजन करते हैं वह हेल्दी हो, यानी कि स्वादिष्ट हो, साथ ही वह संतुलित भी हो और पौष्टिक आहार ही हमको हमेशा लेना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो आप कॉपी में किस प्रकार से करेंगे? कॉपी में करने के लिए आप इसकी फोटो कॉपी करा लेंगे इस पेज की और उसके बाद में पिक्चर्स कटिंग कर लेंगे। पिक्चर कटिंग करने के बाद में फिर आप लिखेंगे, उसके नीचे लिखते जाएँगे कौन सी बीमारी किस तरीके से। ठीक है, आज की क्लास में बस इतना ही। हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बच्चों बाय बाय।